हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए दो मूली की बिल्कुल नई और मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ। जब सब कुछ खाकर बोर हो जाना तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना, आपको बेहद पसंद आएगी। और इस रेसिपी को आप किसी के भी साथ खा सकते हैं, रोटी, पराठा, नान। बहुत टेस्टी है, बहुत चटपटी है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है और बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और वीडियो अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो क्या करना है, मैंने यहाँ पे दो मूली ले ली है और मूली को पहले मैंने अच्छे से पील ऑफ कर लिया था, यानी कि ऊपर का छिलका मैंने इसका उतार लिया था और अच्छे से इसे वॉश कर लिया था। वॉश करने के बाद इस तरीके से हम इसे कट करेंगे, ज़्यादा छोटे टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसे पीसेस में कट कर लिया है। इसके बाद हम एक हरी मिर्च लेंगे। हरी मिर्च अपने अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं, जितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं। मैंने यहाँ पे एक ही ली है। तीन लहसुन की कलियाँ ली है, मोटे वाला लहसुन है मेरे पास, छोटे वाला है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लीजिएगा। और एक छोटा सा टुकड़ा मैंने यहाँ पे लिया है अदरक का। अब लेंगे एक मिक्सी ग्राइंडर जार, जिसमें हम चटनी बनाते हैं ना, वो वाला जार हमने लेना है, क्योंकि हमने इसे पीसना है अच्छे से। तो सारी की सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर डाल ली है और सबसे पहले हम इसे ऐसे ही पीस लेंगे। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें इसमें हम ऐड करने वाले हैं। मिक्सी ग्राइंडर जार मेरा भर चुका था, इसलिए पहले ही मैंने इसे पीस लिया है। तो ये देखिए, थोड़ा सा दरदरा ही अभी पीसा है। अब इसके बाद यहाँ पे जाएगा फ्रेश हरा धनिया, अच्छे से मैंने इसे वॉश कर लिया था। और जो ये डंडिया होती है ना, ये डंडिया हमने बिल्कुल नहीं फेंकनी, ये भी इसके साथ ही डालनी है। और साथ ही एक नींबू का जूस मैंने इसमें डाल दिया है, पानी बिल्कुल नहीं डालना। थोड़ा सा काला नमक डालना है, थोड़ा सा नॉर्मल नकल नमक जो भी आप यूज़ करते हैं, मैंने यहाँ सेंधा नमक डाला है। थोड़ा सा कच्चा जीरा इसमें जाएगा और साथ ही थोड़ा सा अमचूर पाउडर या चाट मसाला, इन दोनों में से कोई भी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसके बाद इसे हम अच्छे से पीस लेंगे, यानी फाइन सा इसा इसका पेस्ट बन, हम बना लेंगे। और इस पेस्ट को निकाल लेंगे हम एक मिक्सिंग बोल में। अभी रेसिपी हमारी ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि इसके ऊपर लगने वाला है एक बहुत ही मज़ेदार वाला तड़का। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है, थोड़ा सा ऑयल इसमें डाल दिया है और थोड़ी सी आधा चम्मच के करीब इसमें हम राई डाल देंगे। राई जब अच्छे से चटकने लग जाए ना, तो वहाँ पे हम कर देंगे गैस का फ्लेम बंद। और गैस का फ्लेम बंद होने के बाद इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे फ्लेवर के लिए। हींग डालने से ना बहुत अच्छी खुशबू आती है, साथ ही बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस तड़के को डाल देंगे हमारी चटनी में और इसे कर देंगे हम मिक्स। तो ये देखिए, हमारी मूली की बिल्कुल चटकारेदार चटपटी सी चटनी बनके हो चुकी है तैयार। किसी के साथ भी इसे आप खा सकते हैं, रोटी, पराठा, नान, बहुत टेस्टी बनती है, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इस रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.